नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी undp की तरफ से जारी मानव विकास सूचकांक में भारत दो अंक फिसल गया है। पिछले साल जहां यह एक सौ उनतीसवें नंबर पे था, वहीं 2019 के लिए तैयार 2020 की रिपोर्ट में ये एक, एक सौ इकतीसवें नंबर पे आ गया है। हालांकि undp का कहना है कि सूची में भारत के फिसलने का यह मतलब कतई नहीं है कि यहाँ पे बेहतर काम नहीं हुआ है, बल्कि इसका मतलब यह है कि अन्य देशों ने उससे बेहतर किया है। HDI को समझते हैं कि किस आधार पे ये रिपोर्ट तैयार की जाती है। तो मानव विकास सूचकांक में किसी भी देश के जीवन स्तर, स्वास्थ्य एवं शिक्षा के स्तर को देखा जाता है। क्रय शक्ति कितनी है लोगों की ये भी देखा जाता है और अब इसमें कार्बन उत्सर्जन वगैरह भी जोड़ लिया गया है। मानव विकास रिपोर्ट 2020 के अनुसार वर्ष 2019 में जन्मे भारतीयों की जीवन प्रत्याशा 69.7 साल आंकी गई है, जबकि bangladesh में ये 72.7 इयर्स रही। जीवन प्रत्याशा के मामले में पड़ोसी pakistan काफ़ी पीछे है, वहाँ पे ये 67.3 इयर्स है। भारत के साथ साथ bhutan, bangladesh, nepal, pakistan आदि की जो आई है रैंकिंग, उसमें bhutan हमसे बेहतर है, उसे एक सौ उनतीसवां स्थान मिला है, जबकि bangladesh 133 पे है, nepal 142 पे और pakistan एक सौ चौवन पे। आपको बता दें कि इसमें एक सौ नवासी देश, 189 देश शामिल हैं और भारत का hdi मूल्य 0.645 रहा। इसके कारण ही भारत को मध्यम मानव विकास वाले देश की श्रेणी में शामिल होना पड़ा और दो अंक फिसल करके वो एक सौ इकतीसवें पे पहुंच गया। रिपोर्ट के अनुसार मानव विकास सूचकांक में नॉर्वे शीर्ष पे रहा, जबकि ireland, switzerland, hong kong, iceland क्रमशः दूसरे, तीसरे, चौथे व पांचवें स्थान पर रहे। undp की ओर से जारी जो ताज़ी रिपोर्ट है, इसमें क्रय शक्ति क्षमता जो है वो 2018 के दौरान भारत में प्रति व्यक्ति 6829 अमेरिकी डॉलर थी और यानी कि करीब 5 लाख रुपए, वो 2019 में घट करके डबल सिक्स एट वन डॉलर हो गई, यानी कि 4.9 लाख हो गई। ppp विभिन्न देशों की कीमतों का पैमाना है, इसमें वस्तु विशेष की कीमतों की तुलना की जाती है ताकि मुद्रा की वास्तविक क्षमता का निर्धारण किया जा सके। कंबोडिया, भारत और थाईलैंड मूल के बच्चों में कुपोषण भी एक बड़ी समस्या के रूप में सामने आई है, जिसके कारण इन देशों के बच्चों की लंबाई कम रह जाती है। रिपोर्ट में पोषक भोजन के मामले में अभिभावक द्वारा बेटा व बेटी में किए जा रहे अंतर पर भी चिंता जताई गई है।
कोलंबिया से भारत तक मिले साक्ष्य बताते हैं कि वित्तीय सुरक्षा और भूमि स्वामित्व के कारण महिलाओं की सुरक्षा बेहतर हुई है। इससे लैंगिक हिंसा में भी कमी आई है। साफ है कि भूमि खरीद से महिलाएं सशक्त हुई है। भारत ने पेरिस समझौते के तहत वर्ष 2030 तक 2005 के मुकाबले 30 से 35 फीसद कार्बन उत्सर्जन कम करने का फैसला किया है। देश में सौर ऊर्जा के क्षेत्र में तेजी से काम हुआ है। अप्रैल 2014 में 2.6 गीगावाट सौर ऊर्जा का उत्पादन हुआ था, जो जुलाई 2019 तक 30 गीगावाट हो चुका है। इस प्रकार उसने चार साल पहले ही 20 गीगावाट क्षमता हासिल करने के लक्ष्य को पा लिया है। भारत सौर ऊर्जा क्षमता हासिल करने वाले देशों की सूची में पाँचवें स्थान पर आ गया है। कोरोना संक्रमण के बीच इस रिपोर्ट में PHDI नामक एक नया सूचकांक भी जोड़ा गया है। प्लेनेटरी प्रेशर एडजस्टेड HDI में HDI की पारदर्शिता को बरकरार रखा गया है। undp के अधिकारियों का दावा है कि PHDI में किसी देश द्वारा किए जा रहे कार्बन उत्सर्जन का भी उल्लेख किया गया है। कार्बन उत्सर्जन कम करने की दिशा में भारत की प्रतिबद्धता सराहनीय है। वहीं दूसरे देशों की भी मदद ये कर सकता है, ऐसी आशा व्यक्त की गई है। तो ये कुल मिला जुला करके भारत को दो पायदान नीचे खिसकना पड़ा है। कोरोना काल में ये खबर भारत के लिए अच्छी नहीं है, लेकिन इसका मतलब ये है कि इस साल और बेहतर करना है। तो आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।